दिल्ली से शिमला जाते हुए Sonipat में राहुल गांधी बरोदा हलके के कई गांव के खेतों में किसानों से मिलने पहुंचे। राहुल गांधी काम कर रहे किसानों से मिले हैं। सुबह तकरीबन सात बजे गांव मदीना बरोदा में किसानों के साथ मिलकर धान लगाते नजर आए राहुल गांधी। इन मुलाकातों की तस्वीरें सामने आई हैं क्योंकि अलग अलग किसान इकट्ठा हो गए जब उन्हें पता चला कि राहुल गांधी खेत में आए गए, आसपास के किसान इकट्ठा हो गए, राहुल गांधी से मिलने पहुंचे। राहुल गांधी ने किसानों से बातचीत की, कौन सी खेती कर रखे हैं, क्या बुआई कर रखे हैं, तमाम बातें किसानों से करते राहुल गांधी नजर आए हैं। तो शिमला जा रहे थे, रास्ते में Sonipat के गांव में खेतों में उन्होंने देखा कि किसान काम कर रखे हैं, किसानों के बीच पहुंचे, पानी से भरे खेत में किसान यहां पर धान की रोपाई कर रहे थे। राहुल गांधी पहुंचे और किसानों से बातचीत की, हालचाल जाना, खेतीबाड़ी के बारे में जाना और फिर यहां पर राहुल गांधी ने ट्रैक्टर भी चलाया खेत में। अब इसकी तस्वीरें सामने आई हैं, तस्वीरें आप देखिए, खेतों में किसानों से मिले हैं राहुल गांधी, किसानों से बातचीत करते नजर आए हैं, खेत में पानी भरा हुआ है। राहुल गांधी शिमला जा रहे थे, रास्ते में राहुल गांधी ने देखा कि खेतों में किसान है, किसानों के बीच पहुंचे हैं, तस्वीरें इस मुलाकात की सामने आई हैं, ट्रैक्टर भी चलाया है राहुल गांधी ने। और ज्यादा जानकारी के लिए Khabrain Abhi Tak के संवाददाता नितिन अंतिल इस वक्त हमारे साथ फोन लाइन पर जुड़ चुके हैं। नितिन, राहुल गांधी किसानों के बीच पहुंचे, क्या कुछ जानकारी?
जी बिल्कुल, मैं आपको जानकारी दे दूं, जो इस तरह से उनका जो रूट है वो शिमला के लिए बताया जा रहा था, लेकिन अचानक जैसे ही वो Sonipat नेशनल हाईवे 44 पर पहुंचे तो वहां से वो गोहाना के लिए चले गए और गोहाना में गांव मदीना पहुंचे, जहां किसानों से बातचीत की, ट्रैक्टर से खेत की, खेत की रोपाई की और उसके बाद किसानों के साथ जो वहां पर काम कर रहे थे धान की रोपाई करते नजर आए। किसानों से बातचीत भी की, किस तरह से वो धान को लगाते हैं, किस तरह से वो अपना काम करते हैं। उसी के साथ साथ राहुल गांधी, अब फिलहाल जो जानकारी मिली है, फिलहाल जानकारी ये है कि किसानों के साथ बातचीत करीब एक से डेढ़ घंटा राहुल गांधी ने बिताया है। उसके बाद अब चंडीगढ़ के लिए राहुल गांधी रवाना हो गए हैं। उनके साथ गोहाना से जो विधायक हैं और बड़ौदा से विधायक हैं वो दोनों भी मौजूद रहे। आसपास के किसानों से बातचीत के बाद अब राहुल गांधी वहां से चंडीगढ़ के लिए निकल गए हैं। जी।
चलिए, बहुत शुक्रिया, तमाम जानकारी आपने पहुंचाई है दर्शकों तक। तो किसानों से मिले हैं राहुल गांधी। Sonipat में राहुल गांधी खेतों में पहुंचे, यहां पर कई गांव के किसान अपने खेतों में काम कर रखे थे, इनके बीच राहुल गांधी पहुंचे। अपने बीच कांग्रेस नेता राहुल गांधी को पाकर किसान भी उत्साहित नजर आए, राहुल गांधी को घेर कर खड़े हो गए हैं। राहुल गांधी ने यहां पर ट्रैक्टर भी चलाया, खेत के बारे में जानकारी हासिल करते नजर आए, किसानों से बातचीत करते नजर आए हैं। इसके बाद राहुल गांधी चंडीगढ़ की तरफ रवाना हो गए, जहां से शिमला जाएंगे।